Hello everyone, welcome back to my channel. So अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं मैं Deenyat दोम का पेपर ली हूँ, ठीक है। Deenyat दोम का पार्ट वन है, यानी आप लोग DeenyatII कह लीजिए। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें मैं आप लोग को V V I subjective question कराने वाली हूँ। क्लियर? तो चलिए video को मैं शुरू करती हूँ। तो इस video में आप लोग को टोटल टेन सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाली हूँ। सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सबके सब आप लोग याद कर लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन आप लोग का इधर ही से बनेगा, इसी तरह से बनेगा। सो आप लोग सारा क्वेश्चन याद कर लीजिए। जब आप लोग video देख लीजिए उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी ज़रूर देखिए। इसका मैं ऑलरेडी कराई हुई हूँ या फिर इसका नहीं कराई हूँ तो मैं करा दूँगी, ठीक है। तो आप लोग प्लेलिस्ट चेक करेंगे तो वहाँ पे मौलवी पी वाई क्यूज़ करके प्लेलिस्ट होगा, उसमें मैं आप लोग को हर एक सब्जेक्ट का पी वाई क्यूज़ कराने वाली हूँ, जिसमें से आप लोग का लगभग लगभग करा चुकी हूँ, कुछ बचे हुए हैं वो भी मैं आप लोग को करा दूँगी। तो चलिए यहाँ पे आप लोग क्वेश्चन कर लीजिए। ये सबसे पहला सवाल है, सवाल नंबर वन। तो यहाँ पे मैं आप लोग को टोटल टेन क्वेश्चन कराऊंगी ये, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल नंबर वन क्या कह रहा है, लफ्ज़ बी की तहकीक कीजिए या बी की लग़वी और इस्तिलाही तारीफ़ कीजिए। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग करना क्या है, जवाब लिखना। आप लोग को पेपर प्रेजेंटेशन पे भी मैं video बनाऊंगी, ठीक है। आप लोग के लिए पेपर प्रेजेंटेशन पे भी video बनाऊंगी, किस तरह से आप लोग क्वेश्चन आंसर लिखेंगे, हिंदी का, इंग्लिश का, उर्दू का, सारा का सारा मैं बताऊंगी। तो यहाँ पे आप लोग सबसे पहले समझिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है। सबसे पहले आप लोग को सवाल पढ़ना है, उसके बाद समझना है इसमें कितने सवाल हैं और किस तरह से बनेंगे। तो आप लोग दो तरह से इसे लिख सकते हैं, मतलब यहाँ पे समझिए, ठीक है। लफ्ज़ बी की तहकीक कीजिए या बी की लग़वी और इस्तिलाही तारीफ़ कीजिए। तो यहाँ पे आप सभी देखिए, यहाँ पे आप लोगों को लिखना है बी के बारे में, ठीक है। उनके बारे में यहाँ पे लिख देंगे। अगर आप लोगों को कुछ भी नहीं पता है बी का जमा क्या होता है, बी क्या होता है, उसके बारे में आप लोग लिख देंगे। Then आप लोग यहाँ पर फिर यहाँ पे आप लोग उतना कर देंगे। उसके बाद आप लोग फिर यहाँ पे उसमें क्वेश्चन में कह रहा है ना, इस्तिलाही तारीफ़ कीजिए, लग़वी और इस्तिलाही दोनों तरह की तारीफ़ करना है। तो यहाँ पे आप लोग ऊपर तो ऊपर वाला तारीफ़ कर देंगे लग़वी, then आप लोग यहाँ पे बी की इस्तिलाही तारीफ़ करेंगे। किस तरह से करना है यहाँ पे आप लोग पढ़ के समझ सकते हैं। क्लियर? चलिए फिर आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सवाल। तो यहाँ पे आप लोग सवाल देखिए, सवाल दो किस तरह से पूछा जा रहा है, बी में इज़ाब व कबूल की शरई हैसियत क्या है, किन सीगों से बी मुनक़िद होती है। तो यहाँ पे आप सभी को क्या करना है, सवाल को दो बार पढ़ना है, तभी आप लोगों को समझ में आएगा सवाल क्या क्या आ रहा है और सवाल में कितने सवाल और हैं। तो यहाँ पे आप सभी को समझ में आ गया होगा, दो सवाल है इसमें, एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन है। कैसे है, बी में इजाब व कबूल की शरई हैसियत क्या है, ये लिखना है। फिर दूसरा इसमें सवाल है किन सीगों से बी मुनक़िद होती है। जवाब आप लोग देखिए, बी इजाब और कबूल के साथ मुतहक़्क़िक़ होती है, जबकि दोनों माजी के लफ्ज़ों से हों। मसलन उन दोनों में से एक ने कहा कि मैंने बेचा और दूसरे ने कहा मैंने ख़रीदा, क्योंकि बी तो इंशा तसर्रुफ़ है और इंशा होना शरीयत से मालूम होता है। जो सीगा ख़बर देने के लिए मौजू है वही इंशा में मुश्तमिल है। क्लियर? फिर और भी नीचे दिए हुए हैं क्वेश्चन आंसर।
इसलिए बी उस सीगे से मुनक़िद हो जाएंगी और बी ऐसे दो लफ्ज़ों से मुनक़िद नहीं होती जिनमें से एक लफ्ज़ मुस्तकबिल हो बरख़िलाफ़ निकाह के। और कायल का कौल यहाँ पे देख सकते हैं अरबी में दिया हुआ, उसका माना यहाँ पे दिया है, मैं इतने दामों के एवज़ राज़ी हुआ या मैंने इतने दामों के एवज़ तुझे दिया, तो इतने दामों के एवज़ उसको ले, उसके कौल बात और अश्तरियत के मानी है, ठीक है, क्योंकि इससे उससे यही मानी हासिल होती है और उन अक़ूद में मानी ही मातबर है और इसी वजह से ताती के साथ भी मुनक़िद हो जाती है, ठीक है, नफिस हो या खसीस हो, और यही सही है क्योंकि बाहमी रजामंदी पाई गई। तो यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ क्लियर हो गया होगा। इस क्वेश्चन का आंसर तो ये सारा कुछ था, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर तो ये था। फिर यहाँ पे आप लोगों को तशरीह भी करना है, तशरीह आना ज़रूरी है, इसलिए आप लोग तशरीह भी कीजिए। फिर यहाँ पे आप लोग को तशरीह करने के बाद दलील देना है। दलील कुछ इस तरह से आप लोग देंगे, ठीक है, आप लोग पढ़ेंगे ना सारा कुछ समझ में आ जाएगा। हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को लंबा ही देखने को मिलेगा और आप लोग को एग्जाम पेपर में भी लंबा लंबा ही लिखना है, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप है तो आप लोग को लॉन्ग ही आंसर लिखने ही है, क्लियर। फिर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस क्वेश्चन में आप लोग को दो तरह से नहीं तीन तरह से लिखना है। सबसे पहले तो आप लोग को इस क्वेश्चन में इसके तो आंसर जो मैं आप लोग को बताई वो लिख देंगे। फिर इसमें आप लोगों को सेकंड क्वेश्चन है उसमें आप लोग को तशरीह और दलील ये सारा कुछ देना है, ठीक है। तो आप लोग ये पढ़ेंगे तो आप लोगों को सारा कुछ समझ में आ जाएगा। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल नंबर थ्री, खयार कबूल का हुक्म क्या है। फिर इसमें देखिए हर एक क्वेश्चन में आप लोग को दो तीन क्वेश्चन देखने को ज़रूरी मिलेंगे, या तो दो रहेंगे ही रहेंगे और कहीं कहीं तो तीन तीन दे दिया जाता है। तो क्योंकि ये सब है लॉन्ग टाइप क्वेश्चन तो आप लोग के दस दस नंबर में ये पूछे जाएंगे, समझ रहे हैं ना आप लोग, दस दस नंबर में ये सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तहरीर कीजिए और मौजू को अपने हिसाब से रजू करने की करने का हक कब हासिल होता है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं दो क्वेश्चन है, ख़यार कबूल का हुक्म क्या है, उसे फिर आप लोग देखिए दूसरा क्वेश्चन भी इसी में है, तहरीर कीजिए और मौज़िब को अपने इज़ाब से रजू करने का हक कब हासिल होता है ये भी लिखना है। तो सबसे पहले तो आप लोग इसका आंसर लिखेंगे, ठीक है, आप लोगों को थोड़ा बहुत ही मालूम है तो ये तो आप लोग लिख ही लेंगे। तो ये आप लोग रीड कीजिए और समझ लीजिए क्योंकि हर एक क्वेश्चन का आंसर बहुत ही ज़्यादा लंबा है। फिर यहाँ पे आप लोग को दलील देना होगा दूसरे क्वेश्चन में, क्लियर। फिर यहाँ पे आप लोग दलील देंगे कुछ इस तरह से। फिर यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आ ही गया है। तो यहाँ पे देखिए सवाल नंबर फोर, इजाब कब बातिल हो जाता है और क्यों, तशरीह कीजिए। देखिए इसमें भी आप लोग को समझ रहे होंगे कि एक ही क्वेश्चन है, लेकिन एक क्वेश्चन नहीं है। सबसे पहले तो आप लोगों को लिखना है इजाब कब बातिल हो जाता है और क्यों, तशरीह कीजिए। सबसे पहले तो कब हो जाता है ये लिखना है, उसके बाद क्यों रीज़न भी देना है, तशरीह भी करना है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए जवाब, तो जवाब क्या कह रहा है, बाई और मुश्तरी दोनों में से जो भी कबूल करने से पहले खड़ा हो गया तो इजाब बातिल हो गया, क्योंकि खड़ा हो जाना कबूल से इराज़ करने और इजाब से रजू करने की दलील है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को समझ में आ गया। अब तशरीह करना है, क्यों तशरीह करना है आप लोगों को, यहाँ पे दिया हुआ है ना तशरीह कीजिए, तो यहाँ पे आप लोग तशरीह भी करेंगे। तो देखिए इसका आंसर छोटा है, ये आप लोग एक से दो बार रीड करेंगे याद हो जाएगा। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल नंबर फाइव, फाइव क्वेश्चन अभी और बचे हुए हैं। देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है, यहाँ पे वेट, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं अरबी में दो तीन लाइन दे दिया गया है। अब उसमें पूछ क्या रहा है, मंदरजा बाला इबारत का तर्जुमा कीजिए और इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और साहिबीन रज़ी अल्लाह अन्हु की दलील पेश करके उनके मौक़िफ़ को वाज़ेह कीजिए। तो किस तरह से आप लोग वाज़ेह करेंगे, तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। तो तर्जुमा यहाँ पे आप लोग देखिए लिखना है, देन आप लोग तर्जुमा करना है। अगर एक शख्स ने अनाज का एक ढेर ये कहकर फ़रोख़्त किया कि ये कफ़ीज़ एक दरहम के एवज़ है, तो इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के नज़दीक फ़क़त एक कफ़ीज़ में भी जायज़ होगी। हाँ, अगर उसी मजलिस अक़द में तमाम कफ़ीज़ों की मक़दार बयान कर दी कर दी या कील कर लिया गया तो पूरे ढेर की भी जायज़ होगी। और साहिबीन ने फरमाया दोनों सूरतों में पूरे ढेर की भी जायज़ है, ख्वाह तमाम कफ़ीज़ों की मक़दार बयान की गई हो या बयान ना की गई हो। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को मिल गया, मंदरजा बाला इबारत का तर्जुमा कीजिए। तो तर्जुमा तो आप लोग यहाँ पे कर लिए। फिर यहाँ पे दूसरा सवाल क्या कह रहा है, और इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और साहिबीन रज़ी अल्लाह अन्हु की दलील पेश करना है। ठीक है, तो दलील आप लोग किस तरह से पेश करेंगे, तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोग देखिए इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की दलील। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को दो लोगों की दलील पेश करनी है। एक तो आप लोग को इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की दलील पेश करनी है, फिर यहाँ पे आप लोगों को साहिबीन रज़ी अल्लाह अन्हु की दलील पेश करनी है। तो यहाँ पे ऊपर आप लोग देखिए, यहाँ पे इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की दलील है, तो उनकी दलील क्या है, तो यहाँ पे आप लोग पढ़ेंगे तो सारा कुछ समझ में आ जाएगा। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए, फिर नीचे आप लोग आएंगे थोड़ा सा, तो यहाँ पे आप लोग देखिए साहिबीन रज़ी अल्लाह अन्हु की दलील है, तो ये भी आप लोग पढ़ेंगे तो सारा कुछ समझ में आ जाएगा। अगर मैं एक एक क्वेश्चन का सारा क्वेश्चन मगर पर हर एक क्वेश्चन का आंसर पढ़ के बताऊंगी तो फिर video बहुत ज़्यादा लंबी हो सकती है। तो चलिए फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल क्या कह रहा है, ख़ियार मजलिस की शरई हैसियत क्या है और फ़क़हा की राय दलील के साथ तहरीर कीजिए। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं हर एक क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन दिया हुआ है। अब दस नंबर तो आप लोग को फ्री में तो नहीं मिल जाएंगे, लिखना तो पड़ेगा ही, तो आप लोग को पूरा लंबा लंबा आंसर लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसका जवाब देखिए, और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे का थोड़ा क्वालिटी सही नहीं है, तो यहाँ पे मैं बोल दे रही हूँ, आप लोग सुन के याद कर लीजिएगा। ठीक है, जब इजाब व कबूल हासिल हो गया तो बी लाजिम हो गई और उन दोनों में से किसी को रजू करने का इख्तियार नहीं है, मगर ऐब की वजह से या न देखने की वजह से। तशरीह भी आप लोगों को करनी है, तशरीह किस तरह से करनी है ये देखिए।
सूरत मसला ये है कि जब आक़िदीन की तरफ से इज़ाब व कबूल हासिल हो गए तो बी लाजिम हो गई और बाई और मुश्तरी में से हर एक के लिए मुल्क साबित हो गई, यानी बाई समन का मालिक हो गया और मुश्तरी मबी का मुल्क हो गया। अब उनमें से किसी को भी फ़सख़ कर देने का इख्तियार न होगा, इल्ला ये कि मबी में कोई ऐब हो या मबी को बग़ैर देखे ख़रीदा हो तो उनमें उन दोनों सूरतों में मुश्तरी को ख़ियार हासिल होगा। पहली सूरत में ख़ियार ऐब और दूसरी सूरत में ख़ियार रवायत, ठीक है। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए हासिल हासिल ये हुआ कि आकिदीन में से किसी को ख़ियार मजलिस हासिल न होगा और उसी के कायल इमाम मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को पहला क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया। फिर दूसरा क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे देखिए, इसमें भी काफ़ी लंबे लिखे हुए हैं, तो यहाँ पे आप लोग रीड करेंगे तो सारा कुछ समझ में आ जाएगा। इसमें आप लोगों को दलील देना है, तो यहाँ पे आप सभी देखिए कैसे कैसे दलील दिया गया, अहनाफ की दलील, फिर इमाम शाफ़ी रज़ी अल्लाह अन्हु की दलील, फिर यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कुछ इस तरह से सबके दलील आप लोग पढ़ लीजिएगा, सारा कुछ समझ में आ जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, सवाल नंबर सेवन, किसी ने अनाज की एक ढेरी उस शर्त पर ख़रीदी कि सौ कफ़ीज़ सौ दिरहम के एवज़ है, लेकिन नाप लेकिन नापने के बाद वह नौवे कफ़ीज़ या एक सौ दस कफ़ीज़ अनाज का ढेर पाया गया। ऐसी सूरत में शरई हुक्म क्या है और क्यों? तो यहाँ पे आप सभी पढ़ेंगे तो सारा कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। और उसका दलील भी पेश करना है, दलील या वजह जिसे कहते हैं, तो ये भी आप लोग पेश करेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सवाल क्या कह रहा है, दलील से समझा कर बताइए कि एक शख्स ने एक कपड़ा उस शर्त पर ख़रीदा कि दस गज़ दस दिरहम के बदले या सौ गज़ ज़मीन सौ दिरहम के बदले है, लेकिन उससे कम या ज़्यादा पाए तो बी का क्या हुक्म है। तो यहाँ पे आप सभी देखिए और पढ़िए और समझिए। क्लियर? यहाँ पे आप लोग पढ़ेंगे तो सारा कुछ समझ में आ जाएगा। जहाँ जहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे दलील पूछ रहा है, यानी कि वजह बयान करना है। जहाँ पे भी दलील पूछे समझ लीजिए वहाँ पे वजह बयान करना है, क्यों, कैसे, ये सब आप लोग को दलील लिख कर ही लिखना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सवाल क्या कह रहा है, यहाँ पे आप लोग को अरबी में दो तीन लाइन दे दिया गया है और यहाँ पे पूछ रहा है, तो क्या पूछ रहा है, मंदरजा बाला इबारत का तर्जुमा कीजिए और मतलब वाज़ेह कीजिए। तो यहाँ पे आप लोग को बस इसमें दो ही काम करना है, तर्जुमा करना है और उसका मतलब वाज़ेह करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग तर्जुमा लिख के तर्जुमा कर देंगे, फिर यहाँ पे आप लोग मतलब यहाँ पे लिख के मतलब बयान कर देंगे। फिर यहाँ पे आप लोग को दलील भी बयान करनी है, ठीक है, यानी कि वज़ह भी बयान करना है। तो यहाँ पे आप लोग दलील लिख के इसका भी यहाँ पे बयान कर देंगे। क्लियर। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए सबसे आखिरी क्वेश्चन, तो यहाँ पे आप लोग क्वेश्चन देखिए सवाल नंबर टेन, सबसे आखिरी क्वेश्चन, उधार समन के साथ कब भी सही होती है और वजाहत से तहरीर कीजिए। तो यहाँ पे भी आप सभी देख सकते हैं दो दो क्वेश्चन है, इसमें भी आप लोगों को वजाहत से तहरीर करने को कहा गया है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं इसके आंसर काफ़ी छोटा है, यहाँ तक ही दिया हुआ है, आप लोग ये पढ़िए समझ लीजिए। क्लियर। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आया होगा किस तरह से Deenyat दोम के सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है, तो हर एक क्वेश्चन को ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। video को पॉज करके आप लोग सारे क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट चाहो तो ले लो, या फिर नोट डाउन तो नहीं कर पाएंगे, काफ़ी लंबे आंसर लिखे हुए हैं सबके, आप लोग रीड करेंगे सारा कुछ आप लोग के जहन में घुस जाएगा। ठीक है, फिर मिलूंगी दूसरे video में दूसरे पार्ट में। जब तक आप लोग चैनल पे बने रहे, video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर भी ज़रूर करें।